नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने सही Date of joining यानी कि जॉब ज्वाइन करने की सही तारीख को कैसे पता कर सकते हैं। आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे कि आप ये पता कर पाएंगे कि आपने किस महीने में किस तारीख को आपकी जॉब ज्वाइन की थी। तो आज की इस वीडियो को ध्यान से और आखिरी तक जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों पहले मैं आपको बता दूं कि सही Date of joining पता करने की जरूरत क्यों होती है। तो जिन भी pf मेंबर्स के pf अकाउंट में गलत Date of joining update हो जाती है, वो pf मेंबर्स अपने pf का पैसा नहीं निकाल पाते। वो अगर क्लेम करते हैं तो उनका क्लेम रिजेक्ट कर दिया जाता है। तो उन्हें सबसे पहले अपने pf अकाउंट की गलत Date of joining को सही करवाना होता है। और Date of joining सही तभी होती है जब ऑफलाइन जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म को भरा जाए और उसे कंप्लीट करके pf ऑफिस में जमा किया जाए। तो जॉइंट डिक्लेरेशन फॉर्म में सही Date of joining को भी लिखना पड़ता है। इसी वजह से हमें सही Date of joining का पता होना भी ज़रूरी है। तो सही Date of joining को कैसे पता किया जाता है, ये जानने के लिए हमें चलना होगा यूनिफाइड पोर्टल पर। दोस्तों मैं आ चुका हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पर। यहाँ आपको epfo सर्च करना है। epfo सर्च करने के बाद यहाँ से आपको जाना है यूनिफाइड पोर्टल पर, pf पासबुक में। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मेंबर पासबुक, इस पर आपको क्लिक करना है। अगला पेज कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर पासबुक में लॉगिन करने के लिए आपको यूएन नंबर और पासवर्ड एंटर करना है और यहाँ पर एक क्वेश्चन सॉल्व करके लॉगिन हो जाना है। उसके बाद आपके pf पासबुक यहाँ ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको अपनी मेंबर आईडी सिलेक्ट करनी है। मेंबर आईडी सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने तीन ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर आपको व्यू पासबुक न्यू ईयरली पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ एक ऑप्शन आएगा सिलेक्ट योर फाइनेंशियल ईयर। यहाँ आपको सबसे नीचे वाला फाइनेंशियल ईयर सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपके pf पासबुक ओपन हो जाएगी। आप यहाँ देख सकते हैं जो सबसे पहली एंट्री जिस महीने में हुई है उस महीने में आपने जॉब ज्वाइन की थी, लेकिन हम यहाँ जॉब ज्वाइन करने की तारीख पता करने आए हैं। तो उससे पहले आपको कुछ बातें समझना पड़ेगी। यहाँ पर आपको दो कॉलम मिल जाएंगे। इन दोनों कॉलम में लिखा हुआ है epf वेजेस और ईपीएस वेजेस। इन दोनों कॉलम में जो अमाउंट बताया जाता है उसी अमाउंट के 12% का हिस्सा आपके pf अकाउंट में जमा किया जाता है। अब आपको ये करना है कि आपका जो जॉब ज्वाइन करने का मंथ है उसके दूसरे मंथ के वेजेस का जो अमाउंट होगा उस अमाउंट में आपको 26 से डिवाइड करना है। मैंने यहाँ पर ब्लर किया हुआ है कुछ यूट्यूब पॉलिसी के चलते, लेकिन हम एक अमाउंट ले लेते हैं उदाहरण के लिए। मान लीजिए यहाँ सेकेंड मंथ में आपका pf टेन थाउजेंड रुपये के वेजेस पर जमा हुआ है, तो यहाँ आपको टेन थाउजेंड में 26 को डिवाइड कर देना है। आपका जो अमाउंट होगा आपको उसमें 26 से डिवाइड करना है। अब हमारा आंसर निकल कर आता है 384। अब आपने जिस मंथ में जॉब ज्वाइन की थी उस महीने में आपका वेजेस आपको देखना है, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। मान लीजिए आपके जॉब ज्वाइन करने वाले मंथ में 5000 के वेजेस पर pf मिला है, तो आपको 5000 में 384 से डिवाइड कर देना है। यहाँ आंसर आएगा 13, यानी आपने 13 दिन जॉब की थी। अब ये तारीख नहीं है। अब आपको 30 में से 13 को माइनस कर देना है। यहाँ पर आपकी तारीख आ जाएगी 17, ये आपकी जॉब ज्वाइन करने की तारीख होगी।